कह रहा है cot A is not defined for a equal to zero. बताओ ये True है या False है। हम cot A की वैल्यू निकालते हैं जब a की वैल्यू जीरो है, यानी हम cot zero निकालते हैं। Cot zero के निकालने के लिए पहले मुझे tan zero निकालना पड़ेगा। A equal to zero के लिए tan zero होता है मेरा जीरो। अब cot zero क्या होगा, वन बाई tan zero, यानी वन बाई जीरो। वन जब भी मेरा जीरो डिनोमिनेटर में आ जाता है तो वो नॉट डिफाइंड होता है, यानी cot zero not defined है, यानी ये जो स्टेटमेंट है मेरी ये True है।